है गाइस नमस्कार। आज हम लोग इस लेक्चर में करेंगे dairy technology, जिसका कोर्स कोड होता है एफ एस टी दो सौ बाईस। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग जानेंगे milk का डेफिनेशन, composition और constituents और फैक्टर अफेक्टिंग milk. अगर milk का डेफिनेशन देखा जाए तो milk is defined as the secretion of mammary glands of mammals, यानी कि मैमल्स में जो मैमरी ग्लैंड का सेक्रेशन होता है उसे दूध कहते हैं। सेकंड है it is the principal source of nutrition for infants as they are not able to digest any other types of food, यानी कि जो भी बच्चे जन्म लेते हैं सबसे पहले उनको क्या फीडिंग कराया जाता है? दूध, क्योंकि न्यूट्रिशन का मेन इंपॉर्टेंट सोर्स होता है। यूएस कहता है कि अगर किसी भी जानवर को अच्छे तरीके से फीडिंग कराया जाए, अच्छे तरीके से रखा जाए, तो milk जो पाया जाता है काउ में वो फ्रेश होता है, क्लीन होता है, लैक्टिकल सेक्रेशन होता है, जो कि कंप्लीट मिल्किंग के दौरान एक से अनेक काउ में पाया जाता है। अगर कोई भी गाय बच्चा देता है और बच्चा देने के पंद्रह दिन पहले और बच्चा देने के दस दिन बाद तक उसमें जो होता है आठ दशमलव पाँच प्रतिशत सॉलिड नॉट फैट अवेलेबल होता है, उससे कम नहीं होता, और तीन दशमलव दो पाँच प्रतिशत milk फैट होता है, उससे कम नहीं हो सकता। इस स्लाइड में हम लोग जानेंगे कि मेजर Constituent क्या होता है milk में, माइनर Constituent क्या होता है, ट्रू constituents क्या होता है और उसके composition के बारे में जानेंगे। तो मेजर Constituent होता है milk में, सबसे पहला होता है वाटर जो 87% होता है, उसके बाद fat, protein, lactose, ash. Minor constituents होता है phospholipids, sterols, vitamins, enzymes, pigments etcetera. True constituent क्या होता है दूध में? तो फैट, कैसिन, लैक्टोज होता है, ये सारे। अच्छा हाँ, वाटर के बारे में पढ़ा था कि ये जो मेजर Constituent है वो milk में 87% मौजूद रहता और रिमेनिंग 13% होता है उसमें आ जाता है protein, fat, lactose, minerals, organic acid और मिसलेनियस सबस्टांस भी अवेलेबल होते हैं। तो सबसे पहले मैंने देखा कि वाटर 87% अवेलेबल रहते हैं, उसके बाद फैट जो है वो दो दशमलव पाँच से लेकर पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत अवेलेबल होता है, प्रोटीन होता है दो दशमलव तीन से लेकर चार दशमलव चार प्रतिशत, लैक्टोज का मात्रा अवेलेबल होता है थ्री दशमलव आठ से लेकर पाँच दशमलव तीन प्रतिशत, मिनरल का मात्रा अवेलेबल होता है जीरो दशमलव पाँच सात से लेकर जीरो दशमलव आठ तीन प्रतिशत, ऑर्गेनिक एसिड का मात्रा होता है जीरो दशमलव एक दो से लेकर जीरो दशमलव दो एक प्रतिशत, और भी बहुत सारे मिसलेनियस सबस्टांस अवेलेबल होते हैं। पिछले स्लाइड में हम लोगों ने देखा कि वाटर 87% होते हैं, उसके बाद रेस्ट 30% में सबसे ज़्यादा फैट होता है। तो फैट किस चीज़ से बना होता है? तो फैट जो है वो मेनली ट्राइग्लिसराइड से बना होता है और जो कि फैटी एसिड वैरी करता है दो कार्बन से लेकर 20 कार्बन एटम के बीच, और सेचुरेशन जो होता है वो जीरो से लेकर चार डबल बॉन्ड वैरी करता है फैट में। और अदर लिपिड के बारे में बात करें तो उसमें होता है phospholipids, cholesterol, free fatty acid, monoglycerides and diglyceride, carotenoids and vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K available होते हैं। अब फॉस्फोलिपिड की बात करते हैं। फॉस्फोलिपिड एक लीटर दूध में जीरो दशमलव तीन जीरो ग्राम अवेलेबल होता है, जिसमें लेसिथिन्स अवेलेबल होते हैं, सेफेलिन्स और स्फिंगोमाइलिन्स इत्यादि अवेलेबल होते हैं।
अब एस्ट्रल जो है वो एक लीटर दूध में जीरो दशमलव एक जीरो ग्राम अवेलेबल होते हैं। नौ फैट के बाद आता है प्रोटीन, यानी कि रेस्ट थर्टीन परसेंट में सबसे ज़्यादा फैट, उसके बाद प्रोटीन आता है। तो प्रोटीन जो है वो चार पाँच कैसिन को मिलकर बनाता है। तो ये चार पाँच कैसिन कौन कौन से होते हैं? Alpha S one, alpha S two, beta and K casein होते हैं, यानी कि alpha S one casein, alpha S two casein, beta casein और के कैसिन। बाकी जो होते हैं वो सेरम प्रोटीन होता है, बीटा लैक्टोग्लोबुलिन होता है, यानी कि एक लीटर दूध में तीन ग्राम बीटा लैक्टोग्लोबुलिन होता है, अल्फा लैक्टो अल्बुमिन होता है एक लीटर दूध में जीरो दशमलव सात। इसके अलावा एंजाइम के साथ छोटे छोटे माइनर प्रोटीन्स भी अवेलेबल होते हैं milk में। नेक्स्ट है कार्बोहाइड्रेट। आप कभी भी जब दूध पीते हैं तो थोड़ा सा उसमें स्वीटनेस आता है, यानी कि वो मीठा लगता है। वो क्यों? क्योंकि उसमें लैक्टोज और milk शुगर अवेलेबल होते हैं। और जो लैक्टोज और milk शुगर होता है वो कैसे उसमें पाया जाता है? तो मेनली डाइसैकेराइड के कारण होता है, जो कि ग्लूकोज और गैलेक्टोज के मिलकर डाइसैकेराइड बनता है। कार्बोहाइड्रेट का रेंज होता है 45 से लेकर 50 ग्राम प्रति लीटर दूध में। नेक्स्ट पॉइंट है मिनरल। दूध में मिनरल भी अवेलेबल होते हैं, जैसे potassium, sodium, calcium, magnesium, chlorine और फॉस्फेट इत्यादि। milk में वाटर सोल्यूबल विटामिन भी अवेलेबल होते हैं। उसके बाद नाइट्रोजनियस मटेरियल कौन कौन से अवेलेबल होते हैं, जैसे ammonia, amino acid, urea, creatinine, uric acid इत्यादि। गैसेस अवेलेबल होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन इत्यादि। ट्रेस एलिमेंट कौन कौन से होते हैं, जैसे आयरन, कॉपर वगैरह अवेलेबल होते हैं milk में, उसे ट्रेस एलिमेंट बोला जाता है। ये टेबल है composition of milk from different species, यानी कि जितने भी मैमल हैं उनका composition दूध में है उसका कंपैरिजन करके ये टेबल बनाया गया है। जैसे ह्यूमन में टोटल सॉलिड अवेलेबल होता है बारह दशमलव दो, जो कि काउ में होता है बारह दशमलव सात, गोट में होता है बारह दशमलव तीन। तो ये वेरी करता है टोटल सॉलिड, फैट भी वेरी करता है सबका, प्रोटीन भी वेरी करता है, लैक्टोज, ऐसे इसी तरह से सारे वेरिएंट दिया गया है। किसी में फैट ज़्यादा होते हैं, किसी में प्रोटीन ज़्यादा होते हैं। तो ये सारे डिटेल आप देख लेना वीडियो पॉज करके। अब है factor affecting composition of milk, यानी कि कौन सा वैसा तत्व है जो जानवरों के दूध का इफेक्ट करता है। फर्स्ट पॉइंट है फैक्टर अफेक्टिंग में जेनेटिक फैक्टर, कि जो भी मैमल्स होते हैं वो अपने माता पिता पे भी बेस्ड होते हैं, इसके कारण वेरी होता है स्पेसिस पे, ब्रीड पे और इंडिविजुअलिटी पे। सेकेंड है the stage of lactation. Stage of lactation में होता है कि जैसे कोई भी गाय है उसने बच्चा दिया, बच्चा देने के बाद जब दूध निकालते हैं उसमें कोलेस्ट्रम ज़्यादा होता है, उसके बाद 10-15 दिन बाद वो नॉर्मल फिर से हो जाते हैं। तो यहाँ पे वेरी करता है द स्टेज ऑफ लैक्टेशन में मिल्किंग में। थर्ड है इलनेस ऑफ द कॉ। अगर कोई भी मैमल्स बीमार हो जाते हैं तो उसमें इन्फ्लेमेशन ऑफ द अडर हो जाता है, यानी कि मान लो कॉ बीमार हो गए और उसमें क्या होता है बीमार होने के बाद अडर्स जो होते हैं जहाँ पे milk स्टोर होती है उसमें सूजन हो जाती है और सूजन होने के कारण सोमैटिक सेल बढ़ जाते हैं, जिसके कारण milk में इफेक्ट पड़ता है। थर्ड पॉइंट है फीड, यानी कि कोई भी जानवर को जब आप फीडिंग कराते हैं उस पर भी डिपेंड करता है कैसा आप भोजन दे रहे हैं।
फीड में बोला the amount and the quality of the feed given strongly affect milk yield, यानी कि जो आप फीडिंग कराते हैं जानवरों को उस पर milk यील्ड में बहुत फर्क पड़ता है, लेकिन effect of cow's diet on milk composition is fairly small, यानी कि काउ का जो डाइट होता है उस पर milk composition में बहुत कम फर्क पड़ता है एक्सेप्ट फैट कंटेंट, यानी कि फैट कंटेंट के अलावा बाकी जितने composition है उसमें बहुत कम फर्क पड़ता है। नेक्स्ट सीजन, सीजन में क्या होता है, the percentage of both fat and solid not fat show slight but well defined variation during the course of the year. Milk में जो composition होते हैं उसमें सीजन पे भी डिपेंड करता है। सीजन वाइज देखें तो बहुत कम फर्क पड़ता है, सबसे ज़्यादा फैट और सॉलिड नॉट फैट पे प्रभाव पड़ता है, लेकिन थ्रू आउट द ईयर यानी कि पूरे साल को मिलाकर कंपेयर किया जाए तो बहुत वेरिएशन होता है सीजन के कारण। थर्ड है age, the fat percentage in the milk decline slightly as the cow grow older, यानी कि जानवरों के एज पे भी डिपेंड करता है, जैसे जैसे वो बूढ़े होता जाता है यानी कि उम्र उसका बढ़ता जाता है तो उसके दूध में जो फैट कंटेंट होता है वो घटता चला जाता है। नेक्स्ट है इंटरवल ऑफ मिल्किंग, यानी कि कितने देर बाद milk सेक्रेशन किया जाता है उस पर भी डिपेंड करता है। Longer interval is associated with more milk with a lower fat taste. Next yield, for a single cow there is a tendency for increased yield to be accompanied by a lower fat percentage, यानी कि अगर किसी भी काउ का यील्ड बढ़ जाता है तो उसमें फैट परसेंटेज घट जाता है। नेक्स्ट है condition of cow at calving, यानी कि गाय जब बच्चा देता है उसका condition. Good physical condition at calving yield milk of higher fat percentage, यानी कि जब गाय बच्चे देते हैं उस समय हायर परसेंटेज ऑफ फैट होता है, यानी कि फैट का मात्रा बहुत ज़्यादा होता है। नेक्स्ट है administration of drugs and hormones, certain drugs may affect temporary change in the fat percentage. Injection और feeding of hormones result in increase of both milk yield and fat percentage, यानी कि अगर किसी भी मैमल्स को दवाई खिलाया जाए उसमें जो वो milk सेक्रेट होती है उस पर milk में टेम्पररी चेंज आ जाते हैं, और जैसे injection feeding of hormones result increase of both milk yield and fat percentage, यानी कि इंजेक्शन लगाते हैं तो उसमें milk यील्ड और फैट का जो परसेंटेज होता है वो बढ़ जाते हैं। आज के लेक्चर में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।